तो यदि आपको ग्रैंड लीग जीतना है तो आपके लिए कौन सी रणनीति में आपको बदलाव करना पड़ेगा दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। साथ में दोस्तों हम आपके लिए पचास हजार का फ्री गिव अवे लेकर आए हैं। गिव अवे कहाँ मिलने वाला है इसके बारे में भी आपके लिए हम बताने वाले हैं। और दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए जो ट्रिक मिलने वाली है ना ग्रैंड लीग विन करने की, जी हाँ दोस्तों स्पेशली ग्रैंड लीग विन करने की, वो आपके लिए कभी भी किसी वीडियो में नहीं मिलेगी। इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों वीडियो को दिल खोलकर लाइक करिएगा। आप लाइक करने में कंजूसी करते हो तो प्लीज़ वो कंजूसी आप ना करें, दिल खोलकर आप वीडियो को लाइक करें। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों आपके लिए आफ्टर टॉस जो स्मॉल लीग की टीम मिलने वाली है ना वो कहां पर मिलेगी, वो आपके लिए टेलीग्राम पर मिलेगी। तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी टेलीग्राम की, तो आप वहां जाके आप अपना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि आफ्टर टॉस आपके लिए with captain vice captain final team Telegram पर ही मिलती है। और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है जैसे Pitch report, पिच कैसा बिहेव करेगी, सभी के बारे में इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर मिलती है। तो प्लीज़ आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों वेन्यू के बारे में। तो आप देखोगे ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता में मुकाबला खेले जाने वाला है। आमतौर पर एक अच्छा स्कोरिंग विकेट माना जाता है, लेकिन साथ में स्पिनर को यहाँ पर थोड़ी सी हेल्प है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने देखा होगा कोलकाता के पास अच्छे नामी स्पिनर हैं, तो दोस्तों उसके अकॉर्डिंग ही ये विकेट बनवाते हैं, तो स्पिनर को थोड़ी सी यहाँ पर मदद मिल सकती है, इस बात को आप मानकर चलिएगा। यहाँ पर आप देखोगे एटी टू मुकाबले खेले गए हैं, पहले बल्लेबाजी करते हुए थर्टी फाइव, सेकंड बल्लेबाजी करते हुए फोर्टी सेवन मुकाबले विन किए हैं। बात करें फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर तो आप देखोगे एक सौ तिरसठ और सेकंड इनिंग्स आप देखोगे तो एक सौ इकसठ। यहाँ पर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर हाईएस्ट टोटल के बारे में दो सौ पैंतीस बना है, लोएस्ट टोटल उनचास रन यहाँ पर मात्र बना है। वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में चर्चा की जाए तो एक सौ पचास, एक सौ पचास से नीचे छब्बीस बार, वन फिफ्टी, वन सिक्सटी नाइन अठारह बार, वन सेवेंटी, वन एटी नाइन चौबीस बार और वन नाइन्टी एबव दोस्तों चौदह बार स्कोर बना है। लेकिन मुझे जहां तक उम्मीद है ना दोस्तों वो आपके लिए वन सेवेंटी, वन एटी नाइन तक स्कोर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर आपके लिए रिसेंट जो मुकाबले खेले गए इस वेन्यू पर उनके बारे में। तो आप देखोगे जो लास्ट मुकाबला खेला गया था चेन्नई और कोलकाता के बीच खेला गया था, जिसमें चेन्नई ने दो सौ पैंतीस बना दिए थे, कोलकाता एक सौ छियासी बना पाई थी दोस्तों। यहाँ पर पेस बॉलर को छह विकेट तो स्पिनर को भी छह विकेट, यहाँ पर आप बिल्कुल बराबरी देखने को मिलेगी। उसके बाद सनराइजर्स हैदराबाद ने दो सौ अट्ठाईस बनाए थे और कोलकाता दो सौ पाँच बना पाई थी। यहाँ पर पेस बॉलर दोस्तों आठ विकेट और स्पिनर को तीन विकेट मिले। अगला मुकाबला हुआ था दोस्तों वो देखोगे आप आरसीबी और केकेआर का, जिसमें स्पिनर ने कमाल किया था दोस्तों, बारह विकेट निकाले थे। आपने देखा होगा तीन विकेट सुयश, तीन या चार सुयश शर्मा दोस्तों, उसके बाद नारायण विकेट ले गए थे। तो आप समझ सकते हो दोस्तों कितने इंपॉर्टेंट हो जाते हैं खासकर स्पिनर। दो सौ चार बनाए थे दोस्तों इन्होंने, जिसमें आपने देखा होगा बल्ले से रन आए थे शार्दुल ठाकुर के, अड़सठ रन प्लस एक विकेट आया था। उसके बाद आप देखोगे अगला मुकाबला जो कि आरसीबी और दोस्तों लखनऊ के बीच खेला गया था, ये दोस्तों दो सौ सात बने थे और एक सौ तेरह।
ऑलमोस्ट सेकंड इनिंग्स बना लिए थे। यहाँ पर थोड़ा स्पिनर पीछे रह गए, लेकिन आपने एक चीज़ तो नोटिस की होगी कि स्पिनर को यहाँ पर बेनिफिट ज़रूर मिलने वाला है। तो प्लीज़ आप दोस्तों आप वीडियो को पूरी देखिएगा, हम आपके लिए एक एक डाउट क्लियर करेंगे। साथ में ही रसल को सामने दोस्तों ऐसा कौन सा प्लेयर है जो रसल उससे घबराते हुए नजर आते हैं, वो भी हम आपके लिए बताने वाले हैं। अब बात करते हैं दोस्तों पचास हज़ार के गिव अवे के बारे में। उसके लिए आपको माई फैमिली में डाउनलोड करना होगा। दोस्तों माई फैमिली में डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर राज वन टू थ्री कोड डालना है। जैसे ही आप कोड डालोगे दोस्तों तो आपको हमारी तरफ से सौ रुपये का कैश बोनस आ जाएगा और साथ में फर्स्ट टाइम आप जितना भी डिपॉजिट करते हो उसका हम आपके लिए डबल देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक जितना भी डिपॉजिट करोगे उसका हम आपके लिए डबल देने वाले हैं। आ, साथ में दोस्तों आप इसमें हैप्पी आवर रहता है जिसमें आप दोस्तों फ्री में पार्टिसिपेट कर सकते हो। और सेकंड बात दोस्तों, एक घंटा ऐसा रहता है जिसमें आप दोस्तों बिल्कुल बिना कमीशन के लीग ज्वाइन कर सकते हो। वीकली लीडर लीडर बोर्ड चालू है दोस्तों आज से, तो आप दोस्तों वीकली लीडर बोर्ड भी ज्वाइन कर लीजिएगा। इतने सारी बेनिफिट जब एक एप्लीकेशन मिल रहे हैं तो दोस्तों एक बार आप जरूर ट्राई कर कर देखिएगा। तो चलिए बात करते हैं हेड टू हेड। दो मुकाबले खेले गए हैं, या आप देखोगे एक एक मुकाबला दोनों ने ही विन किया। गुजरात ने दो सौ चार बनाया, उसे कोलकाता ने दो सौ सात बनाकर चेस किया। विजय शंकर तिरसठ यहाँ पर बनाए थे दोस्तों, आपने देखा यश दयाल को पांच सिक्स मारे थे, इसी सीजन का मुकाबला है। साई सुदर्शन तेरह तिरसठ रन और शुभमन गिल उनतालीस रन और अल्जारी जोसेफ को दो विकेट और शमी को एक विकेट मिला था। यहाँ पर अय्यर ने तिरासी रन, रिंकू सिंह अड़तालीस, यश दयाल के लास्ट ओवर में पांच सिक्स मारे दोस्तों, याद होगा मेरे हिसाब से तो आपको मुकाबला वो। नीतीश राणा पैंतालीस और उसके अलावा देखोगे सुनील नारायण ने तीन विकेट निकाले थे और सुयश शर्मा को एक विकेट मिला था। यहाँ पर भी आप देखोगे दोनों ही स्पिनर ने विकेट निकाले थे। अगला मुकाबला दोस्तों जो खेल गया था एक सौ छप्पन बनाए थे गुजरात ने और उसको डिफेंड किया था आ, कोलकाता मात्र एक सौ अड़तालीस बना पाई थी। हार्दिक पांड्या सड़सठ रन, डेविड मिलर सत्ताईस रन, रिद्धिमान शाह पच्चीस रन, जो कि रेंज है रिद्धिमान शाह की। राशिद खान को दो विकेट, यश दयाल को दो विकेट और अल्जारी जोसेफ को एक विकेट मिला था। यहाँ पर यदि आप देखोगे आंद्रे रसल अड़तालीस रन प्लस एक विकेट और रिंकू सिंह ने एक बार फिर स्कोर किया था, पैंतीस रन बनाए थे दोस्तों आ, और रिसेंट काफ़ी अच्छे फॉर्म में है दोस्तों। रिंकू सिंह के बारे में अभी हम चर्चा करने वाले हैं। वेंकटेश अय्यर सत्रह रन, टिम साउदी तीन विकेट, उमेश यादव एक विकेट। अभी दोनों को दोनों ये फेल चल रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर हम प्लेयर बैटल के बारे में, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप एक बार इसे ध्यान से देखिएगा। अब आप यहाँ पर देखोगे वेंकटेश अय्यर जो कि ओडन स्मिथ के आ, सामने दोस्तों स्ट्रगल करते हुए नजर आ जाएंगे। खास बात यह है कि ओडियन स्मिथ खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। Rahul Tewatia as a impact player आएंगे तो अय्यर के रन करने के चांसेस बढ़ जाते हैं और लास्ट मैच में भी उन्होंने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया था, तो आप समझ सकते हो कि अय्यर आपके लिए इंपैक्ट प्लेयर यहाँ पर हो सकता है। जेसन रॉय रिसेंट काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, लेकिन हार्दिक पांड्या और दोस्तों मोहम्मद शमी जो कि दोनों ही ओपनिंग में गेंदबाजी करने वाले हैं तो इसे परेशान करेंगे। जी हाँ दोस्तों, इसके अकॉर्डिंग आप क्या चेंजेस कर सकते हो, जो अपनी ग्रैंड लीग की टीम है ना दोस्तों उसमें अवॉइड आप इन्हें कर कर चल सकते हो। दोस्तों ये आपके लिए चेंजेस करना पड़ेंगे, ऐसा नहीं कि आ, रॉय आपके लिए अच्छा परफॉर्मेंस कर कर आ रहा है और बड़ा प्लेयर है तो आप रख लो। दोस्तों ये आपकी रणनीति में बदलाव करना पड़ेगा। तो उसके बाद दोस्तों नीतीश राणा, हार्दिक पांड्या ने दो बार आउट किया इक्कीस गेंदों में तीस रन देकर, राशिद खान ने बारह गेंदों में सत्रह रन देकर एक बार आउट किया है। आ, तो दोस्तों मिडिल ओवर्स में राशिद खान गेंदबाजी करेंगे, शुरुआत में हार्दिक पांड्या गेंदबाजी करेंगे, तो शुरुआत में शायद विकेट ना जाए लेकिन मिडिल ओवर्स में इनका विकेट जा सकते हैं। अब देखिएगा रसल टू दोस्तों राशिद खान पांच बार आउट किया है, याद रखिएगा पांच बार आउट बहुत बड़ा दोस्तों ये आउट होता है। सैंतीस गेंदों में बावन रन जरूर किए हैं लेकिन पांच बार आउट भी किया है। उसके बाद अलजारी जोसेफ ने दो बार आउट किया है, तो यहाँ पर रसल को परेशानी तो आने वाली है, इस बात को तो आप बिल्कुल ध्यान में रखकर चलिएगा दोस्तों। उसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर गुजरात के प्लेयर की, तो शुभमन गिल इंपॉर्टेंट चॉइस आपके लिए हो सकते हैं। शार्दुल ठाकुर ने दो बार आउट किया, शायद खेलते हुए नजर ना आए, और टिम साउदी भी खेलते हुए नजर ना आए। हार्दिक पांड्या इंपॉर्टेंट चॉइस है, नोट कर लीजिएगा दोस्तों। स्मॉल लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की, और शुभमन गिल को भी आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। आंद्रे रसल ने पांच गेंदों छह गेंदों में पांच रन बनाने दिए और एक बार आउट किया। और दोस्तों उसके बाद सुनील नारायण ने इकतीस गेंदों में पैंतीस रन और दो बार आउट किया। नारायण फंसाते हुए नजर आ जाएंगे। हार्दिक पांड्या और दोस्तों लेग स्पिनर के खिलाफ फंस भी रहे हैं, तो सुयश शर्मा, इन्होंने ज़्यादा गेंदबाजी नहीं की हार्दिक पांड्या के खिलाफ, तो वो भी इन्हें आउट कर सकते हैं। इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। डेविड मिलर हैं दोस्तों, आंद्रे रसल के खिलाफ स्ट्रगल करेंगे सुनील नारायण के खिलाफ। उसके बाद अभिनव मनोहर हैं, रसल और दोस्तों शर्मा के खिलाफ स्ट्रगल किया, एक ही मुकाबला इन्होंने शर्मा के खिलाफ खेला, उसमें ही शर्मा ने इन्हें आउट कर दिया सुयश शर्मा ने। तो चलिए बात करते हैं संभावित ग्यारह के बारे में। तो आप यहाँ पर संभावित ग्यारह देख सकते हो दोस्तों। जगदीशन है, जेसन रॉय है, वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा, रिंकू सिंह, उसके बाद Andre Russell, Sunil Narine, David Wiese, Varun Chakravarthy, Kulwant Khejroliya, इनकी जगह वैभव अरोरा खेलेंगे दोस्तों, सुयश शर्मा है। उसके बाद इनकी तरफ से देखोगे तो शुभमन गिल, रिद्धिमान शाह, हार्दिक पांड्या, विजय शंकर, अभिनव मनोहर, डेविड मिलर, मोहम्मद शमी, राशिद खान और दोस्तों नूर अहमद। नूर अहमद खेलेंगे तो अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा, वैसे मेरे हिसाब से खेलते हुए नजर आ जाएंगे क्योंकि विकेट स्पिनर का सपोर्टर है। उसके बाद आप देखोगे मोहित शर्मा और जोशुआ लिटिल। दोस्तों इस प्लेइंग इलेवन में यदि कोई चेंजेस होगा ना तो मैं अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर करूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन हमारा कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस। सबसे पहले कोलकाता के प्लेयर देखेंगे। नारायण जगदीशन रिसेंट सत्ताईस रन का स्कोर किया दोस्तों, थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस नहीं मिला होगा और एक छत्तीस रन की इनिंग्स के लिए, हालांकि ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे और सामने वाले टीम में जो विकेट कीपर है ना वो नीचे बल्लेबाजी करेंगे, उसके बारे में सॉरी वो भी ओपन करेंगे, लेकिन दोस्तों उनकी रेंज है पच्चीस तीस सत्ताईस रेंज है। अब आपको दोनों में से डिसाइड करना होगा कौन लेना है दोस्तों, हम आपके लिए क्लियर कर कर देंगे, लेकिन आप अपने विवेक के अनुसार भी ले सकते हो। हेड टू हेड में तैंतीस रन बनाए एक मुकाबले में, और वेन्यू पर आप देखोगे पांच मुकाबलों में दो सौ सैंतालीस रन, बयासी का एवरेज, वेन्यू पर बहुत अच्छे खेलते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जेसन रॉय रिसेंट काफी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, छप्पन इकसठ रन की इनिंग्स खेल कर आए हैं और एक तैंतालीस रन, मतलब तीन मुकाबले खेले हैं, ऑलमोस्ट तीन फिफ्टी लगाई हैं। हेड टू हेड तीन मुकाबलों में दोस्तों बासठ रन है, आ, कुछ खास नहीं है। वेन्यू पर भी दो मुकाबलों में बासठ रन है। आ, दोस्तों इंपॉर्टेंट चॉइस आपके लिए हो सकती है small league plus grand league की, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों बात की जाए यहाँ पर आप देखोगे वेंकटेश अय्यर रिसेंट काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, एक एक सौ चार और तेरासी रन, तेरासी रन की इनिंग्स इनके ही खिलाफ आई थी, इसी सीजन में आई थी। और उसके बाद यदि आप देखोगे ना आ, तो हेड टू हेड दो मुकाबलों में सौ रन है, मतलब हर एक मुकाबले में फिफ्टी लगाइए। और वेन्यू पर तैंतीस है, वेन्यू पर इतना खास नहीं है लेकिन हेड टू हेड इंपोर्टेंट है, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जरूर देना। दोस्तों अब आप अपनी चेंज सोच में क्या बदलाव कर सकते हो जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सको। दोस्तों अब आपके लिए क्या बदलाव करना पड़ेगा, सबसे पहले आप फिसड्डी प्लेयरों को लेना चालू करिएगा। आपने बहुत टॉप मोस्ट प्लेयर लेकर देख लिया, अब एक बार फिसड्डी प्लेयरों का कॉम्बिनेशन तैयार करिएगा टॉप मोस्ट प्लेयर के साथ। दोस्तों ऐसे कॉम्बिनेशन आप तीन से चार जरूर ट्राई करिएगा। अब मैं गारंटी दे रहा हूं दोस्तों कि इस सीजन आप जीत सकते हो। जी हां दोस्तों, बिल्कुल जीत सकते हो ग्रैंड लीग, दो करोड़ आपके हो सकते हैं। उसके बाद बात की जाए दोस्तों नीतीश राणा, ये थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी कर रहे हैं और दोस्तों वहां पर विकेट निकालना है, एक मुकाबले में दो विकेट निकाले थे, अड़तालीस, सत्ताईस, पचहत्तर, पैंतालीस। स्टार्ट तो इन्हें भी मिला है दोस्तों, पैंतालीस इनके खिलाफ ही इन्होंने किए थे, स्टार्ट तो इन्हें भी मिला है लेकिन बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए। लेकिन इंपोर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकता है। हेड टू हेड दो मुकाबलों में सैंतीस रन, सैंतालीस रन है और वेन्यू पर आप देखोगे तो तैंतीस का एवरेज है, पाँच सौ तिरसठ रन बनाए। आ, तो दोस्तों ग्रैंड लीग की इंपोर्टेंट पिक है। स्मॉल लीग में आपको एक आ, दोस्तों एवरेज पिक है, लेकिन ग्रैंड लीग की बहुत अच्छी पिक है। उसके बाद बात की जाए रिंकू सिंह के बारे में, तो ये भी सिर्फ ग्रैंड लीग के ऑप्शन है। लास्ट मुकाबले में पाँच पे पाँच सिक्स जरूर लगा दिए थे आ, दोस्तों, लेकिन हर एक मुकाबले में ऐसा नहीं होगा। हालांकि प्लेयर अच्छे हैं, रिसेंट काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर कर दे रहे हैं। इनका देखोगे आप हेड टू हेड दो मुकाबलों में तेरासी रन, वेन्यू पर सात मुकाबलों में एक सौ सतासी रन, छियालीस का एवरेज, दोनों में ही छियालीस छियालीस का एवरेज है। इंपोर्टेंट प्लेयर हैं, आप इन्हें नोट कर लीजिएगा। आ, लेकिन ग्रैंड लीग के हिसाब से स्मॉल लीग में शायद आपकी टीम में ये ना मिले। आंद्रे रसल ये स्मॉल लीग की टीम में मिल सकते हैं दोस्तों। रिसेंट अभी गेंदबाजी भी कर रहे हैं रेगुलर, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और एक रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर हो सकते हैं, लेकिन दोस्तों आप इन्हें ट्राई जरूर करिएगा। ग्रैंड लीग की यदि आप टीम खेल रहे हो खेल रहे हो ना, तो आप एक टीम में इन्हें जरूर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दीजिएगा। अब रिस्की मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों इनकी बल्लेबाजी अभी फ्लॉप चल रही है। हालांकि वेन्यू पर सत्ताईस मुकाबलों में सात सौ ग्यारह रन, पैंतीस का एवरेज है। वेन्यू पर ठीक ठाक दोस्तों इनका परफॉर्मेंस है। आ, और दोस्तों साथ में ही तीस विकेट भी हैं और हेड टू हेड भी चार विकेट हैं। इंपोर्टेंट प्लेयर हैं, आप इन्हें ट्राई जरूर कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर आ, तो सुनील नारायण ये दोस्तों कुछ खास इन्होंने पिछले दिनों में तो कुछ किया नहीं है। यदि आप इन्हें ड्रॉप भी करना चाहते हो ना तो कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। अपनी स्मॉल लीग की टीम में भी आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हो। आ, देखोगे लगातार विकेट लेस आ रहे हैं, शुरुआत के मुकाबलों में जरूर विकेट निकले मिले थे, तीन विकेट इनके खिलाफ इन्हें मिले थे। यहाँ पर देखोगे हेड टू हेड तीन विकेट हैं और दोस्तों वेन्यू पर उनसठ विकेट हैं। इंपॉर्टेंट चॉइस हो सकती है ग्रैंड लीग के हिसाब से, लेकिन स्मॉल लीग के हिसाब से दोस्तों आप इन्हें छोड़ भी सकते हो। उसके बाद आप देखोगे डेविड वीजे, सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करिएगा। उमेश यादव दोस्तों मुझे समझ में नहीं आ रहा इन्हें क्यों खिलाया जा रहा है। आप देखोगे लगातार ये विकेट लेस रहे हैं, सिर्फ एक मुकाबले में इन्हें विकेट मिले, फिर भी टीम मैनेजमेंट इन्हें खिलाया जा रहा है। भाई किसी नए प्लेयर को मौका देकर देखिएगा, अच्छी गेंदबाजी कर सकता है। हेड टू हेड में एक विकेट है आ, दोस्तों और वेन्यू पर उनतीस मुकाबलों में बाईस विकेट है।
उसके बाद देखोगे वरुण चक्रवर्ती इंपॉर्टेंट चॉइस हो जाती है दोस्तों विकेट के अकॉर्डिंग, और आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। लास्ट मुकाबले में आपने देखा होगा ग्रैंड लीग विनिंग टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन थे। यहाँ पर लास्ट मुकाबले में तीन विकेट निकाले, उसके बाद आप देखोगे दो विकेट, चार विकेट, मतलब अच्छी गेंदबाजी इन्होंने की है। चार विकेट दोस्तों इसी वेन्यू पर है इनके। हेड टू हेड में तो इन्हें विकेट नहीं मिला, लेकिन वेन्यू पर चार मुकाबलों में सात विकेट है। अब हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर वैभव के बारे में, तो इन्हें खिलाए खिलाएंगे दोस्तों, आ, और इन्हें लास्ट मुकाबला खिलाया गया था, विकेट नहीं मिला था। सुयश शर्मा इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, एज अ इंपैक्ट प्लेयर आएंगे और दोस्तों इंपैक्ट डालने वाले हैं। लास्ट मुकाबले में दो विकेट, इससे पहले एक विकेट और दोस्तों तीन विकेट इसी वेन्यू पर निकाले थे। आ, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, वेन्यू पर तीन मुकाबले खेले हैं, चार विकेट निकाले हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अब हम बात करते हैं दोस्तों सामने वाली टीम की Gujarat Titains के बारे में। इनके बारे में चर्चा करें तो आपको यहाँ पर आप देखोगे शुभमन गिल ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, नोट कर लीजिएगा दोस्तों। और आपको स्मॉल लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की इंपॉर्टेंट चॉइस है, और ग्रैंड लीग में कम से कम चार से पांच टीमों का आप इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दीजिएगा, तो वहां आपके लिए ग्रैंड लीग में इनके साथ कम से कम पाँच से सात कॉम्बिनेशन ट्राई करिएगा, वहां आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसके बाद बात करें रिद्धिमान साहा, आ, दोस्तों इनकी रेंज है, हालांकि एक मुकाबले में सैंतालीस जरूर बनाए थे, साठ भी बनाए हैं, लेकिन इनकी रेंज है पच्चीस तीस रन तक, पच्चीस तीस रन तक बनाते हैं और आउट हो जाते हैं। अब आप इन्हें लेना चाहते हो या नारायण जगदीशन, जिनका कि वेन्यू पर नारायण जगदीशन का अच्छा परफॉर्मेंस है, लेकिन इनके पास एक्सपीरियंस काफ़ी है। हेड टू हेड में भी अठारह मुकाबलों में चार सौ निन्यानवे रन है, उनतीस का एवरेज है, और वेन्यू पर पंद्रह मुकाबलों में दो सौ उन्यासी रन है, सत्ताईस का एवरेज है। तो अब दोस्तों आपको डिसाइड करना होगा आपको किसे लेना है। आ, मेरी चॉइस तो नारायण जगदीशन होने वाले हैं, क्योंकि मैं तो उन्हें बहुत पहले से जानता हूं और दोस्तों बल्लेबाजी वो अच्छी करते हैं। रिद्धिमान शाह यदि चल गए तो दोस्तों आपको वन साइडेड विन कराकर जरूर दे सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग की टीम में आप जरूर डाल दीजिएगा रिद्धिमान शाह को, और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी दे दीजिएगा। हार्दिक पांड्या दोस्तों अब ऑप्शन ए भी है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के, स्मॉल लीग में आप इन्हें भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। आप देखोगे तो दोस्तों इन्होंने लास्ट मुकाबले में तेरह रन एक विकेट, बहुत शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं दोस्तों, समी के साथ मिलकर शुरुआत में बहुत घातक गेंदबाजी करते हैं। तेरह रन एक विकेट, छियासठ रन विकेट नहीं मिला, अट्ठाईस रन एक विकेट। दोस्तों हालांकि परफॉर्मेंस दो तीन मुकाबलों में ही निकल कर आया है, लेकिन हार्दिक पांड्या परफॉर्मेंस करेंगे, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। ग्यारह मुकाबलों में तीन सौ छियासठ रन है दोस्तों, गेंदबाजी नहीं की उन्होंने ज़्यादा, और वेन्यू पर छः मुकाबलों में एक सौ साठ रन प्लस सात विकेट भी हैं, तो वेन्यू पर भी अच्छा इनका दोस्तों एवरेज है, स्ट्राइक रेट है, उसके अकॉर्डिंग आप इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी से अपनी स्मॉल लीग की टीम में दे सकते हो, और ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई करना मत भूलिएगा। उसके बाद आप देखोगे विजय शंकर, हालांकि दोस्तों आप स्मॉल लीग में इन्हें ट्राई कर सकते हो, लेकिन इतना भरोसेमंद आ, आ, दोस्तों ऑप्शन नहीं है। हमने इन्हें ट्राई करेंगे दोस्तों, उसके पीछे रीज़न है, रिस्की ऑप्शन है, लेकिन दोस्तों रिसेंट फॉर्म अच्छा चल रहा है इनका। लास्ट मुकाबले में उन्नीस रन किए, इससे पहले दो मुकाबले फिर खिलाए नहीं, चौवन रन और सड़सठ रन, कुछ इन्होंने उनतालीस रन स्कोर किए हैं दोस्तों, और अच्छे फॉर्म में है, टच में बल्लेबाज हैं और एक रिस्की चॉइस जरूर है, लेकिन आपको दोस्तों यदि ये चल गए तो जीत जी जिता कर भी दिला सकते हैं। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में आपके लिए एक रिस्की चॉइस हो सकते हैं, यदि आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो।
वेन्यू पर हेड टू हेड में पांच मुकाबलों में 148 रन है, 36 का एवरेज है। वेन्यू पर कुछ खास इनका नहीं है। उसके बाद बात करेंगे दोस्तों अभिनव मनोहर। लास्ट मुकाबले में अभिनव मनोहर और डेविड मिलर ने दोस्तों बहुत शानदार बल्लेबाजी की। जैसे एक प्रॉपर फिनिश करना चाहिए ना, वैसे इन्होंने फिनिश किया। इन्होंने बयालीस रन बनाए, शायद इक्कीस गेंदों में बनाए थे, एक ही बड़ी इनिंग्स आई है। तो ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में तो आप इन्हें ट्राई मत करिएगा, लेकिन डेविड मिलर को आप ट्राई कर सकते हो। छः छियालीस छः छियालीस और सत्रह इकतीस इनके बल्ले से दोस्तों स्कोर आ सकता है और बड़ा स्कोर इनके बल्ले से आ सकता है। हेड टू हेड चौदह मुकाबलों में दो सौ बावन रन है, अट्ठाईस का एवरेज, लेकिन वेन्यू पर दो सौ तेरह रन है और तिरपन का एवरेज है सात मुकाबलों में मात्र। तो वेन्यू पर इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ए, ए, स्मॉल लीग की इंपॉर्टेंट चॉइस हो जाती है। यदि आप विजय शंकर के साथ रिस्क नहीं लेना चाहते ना, तो आप डेविड मिलर के साथ भी जा सकते हो दोस्तों। ए और कुछ चेंजेस आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो और आफ्टर टॉस मैं टेलीग्राम पर सब कुछ आपके लिए अपडेट कर ही देता हूँ, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन करना मत भूलिएगा। राहुल तेवतिया सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, लेकिन राशिद खान ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। आप देखोगे आ, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, फिर तीन विकेट, फिर दो विकेट, लगातार विकेट निकाले हैं। और दोस्तों ग्रैंड लीग में जरूर इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दीजिएगा, क्योंकि बल्लेबाजी में भी दोस्तों ये मिनी हेलीकॉप्टर और काफ़ी अच्छे शॉट है, मतलब बल्लेबाजी ये कर लेते हैं। उसके बाद आप देखोगे आ, तो चौदह मुकाबलों में सत्रह विकेट हैं दोस्तों हेड टू हेड, वेन्यू पर पाँच विकेट हैं, लेकिन वेन्यू पर स्पिनर को मदद मिलने वाली है, तो आप ध्यान में रखकर चलिएगा। राशिद खान आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ग्रैंड लीग के अकॉर्डिंग। स्मॉल लीग में तो आप इन्हें ट्राई करोगे ही करोगे। उसके बाद बात की जाए मोहम्मद शमी, ये दोस्तों काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। आप देखोगे आ, लास्ट मुकाबले में विकेट लेस रहे थे, लेकिन तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, इंपॉर्टेंट गेंदबाज हैं दोस्तों, आप इन्हें जरूर ट्राई करिएगा। यहाँ पर आप देखोगे आ, तो ग्यारह मुकाबलों में हेड टू हेड बारह विकेट है और वेन्यू पर तीन मुकाबलों में दोस्तों तीन विकेट है। उसके बाद नूर अहमद लगातार अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट। आ, दोस्तों हेड टू हेड और वेन्यू पर इन्होंने मुकाबले नहीं खेले, लेकिन दोस्तों इंपैक्ट प्लेयर आपके लिए हो जाएंगे ग्रैंड लीग का। स्मॉल लीग में आप अवॉइड कर कर चल सकते हो, मुझे पता है कि अधिकतर लोग इन्हें अवॉइड करेंगे, तो आप भी कर सकते हो। हाँ, यदि आप एक रिस्क लेकर खेलते हो ना, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद यदि बात की जाए दोस्तों आपके पास ऑप्शन मोहित शर्मा और जोशुआ लिटिल। मोहित शर्मा मेरे हिसाब से तो ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में तो मेरे हिसाब से नहीं रखोगे आप। यदि हाँ एक रिस्क के साथ रखना चाहते हो तो रख सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं कि रख नहीं सकते, लेकिन दोस्तों एक रिस्क हो सकती है, समझने की आप कोशिश करिएगा। दो मुकाबला, दो विकेट, दो विकेट, फिर जीरो, फिर दो विकेट। यहाँ पर आप देखोगे दस तेरह मुकाबलों में दस विकेट हैं और साथ में दोस्तों आठ मुकाबलों में वेन्यू पर चार विकेट है। वेन्यू पर खास नहीं है इनका। Joshua Little as a impact player आएंगे तो एज अ इम्पैक्ट प्लेयर ही आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, मतलब रिस्की चॉइस थोड़ी हो सकती है। अब देख लेते हैं दोस्तों आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन कौन कौन है। हार्दिक पांड्या, शुभमन गिल, नीतीश राणा, ये सेफ ऑप्शन हो सकते हैं मेरे हिसाब से। उसके बाद जेसन रॉय और आंद्रे रसल, रिस्की चॉइस आपके लिए कौन हो सकता है, या आप बोल लीजिएगा ग्रैंड लीग की captain vice captaincy. Rashid Khan, Mohammed Shami, Venkatesh Iyer और सुनील नारायण, ये आपके लिए रिस्की हो सकते हैं दोस्तों। और जो फाइनल अपडेट आएगी ना, मैं टेलीग्राम पर जरूर अपडेट करूंगा, प्लीज टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बात करें दोस्तों फाइनल टीम प्रीव्यू के बारे में, तो नारायण जगदीशन है, आप इनकी जगह दोस्तों मैंने बताया रिद्धिमान साहा को ट्राई कर सकते हो, उनके पास काफ़ी अनुभव है। उसके बाद शुभमन गिल है, जेसन रॉय है, नीतीश राणा है। ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक पांड्या, आंद्रे रसल, सुनील नारायण और दोस्तों विजय शंकर। आप यहाँ पर सुनील नारायण के साथ एक रिस्क जरूर लेना यदि आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो। एक में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देना हो तो अगली टीम में इन्हें ड्रॉप कर देना। उसके बाद आप देखोगे राशिद खान है, वेंकटेश अय्यर है और मोहम्मद शमी। इनको मेरा अभी मैंने एक कॉम्बिनेशन रखा है दोस्तों, कोई भी चेंजेस करूंगा तो अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन करना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।